हलो प्रेंट्स मैं हूं मरेंद वास अभी कामारी यूट्यूब चैनल पाल्टीन को अरसाल में स्वागत है दोस्तों आज में लोग बहुत इंपॉर्टेंट टापिक के बारे में पढ़ेंगे हासा आज का अवारा टापिक है सिंपले सापरे वीम में रियक्शन फोर्ष ग्याद करने की सबसे आसान ट्रिक तो आज इस ट्रिक के माध्यम से किसी भी सिंपले सापरे वीम में चाहे जिस टाइप का लूड लगा हो चाहे आपका पॉयंट लोड लगा हो या UVL लगा हो या कोई channel moment लगा हो तो चाया जिस type का loading condition हो हम बहुत कम समय में लगभग 15 से 20 सेकंड में जो है reaction force बहुत ही आसानी से हम लोग ग्याद कर सकते हैं अगर बहुत छोटा question रहेगा तो आपका 10 से 5 सेकंड में भी आपका reaction force जो है find out हो जाएगा तो चलिए इस concept को समझने से पहले या इस trick को समझने से पहले हमको किछ चीजों के बारे में जानना जरूरी है चलिए हम कुछ चीजों के बारे में जान लेते हैं और ये trick जानने के लिए आप लोग पूरा वीडियो जरूर देखिएगा वीडियो को इसकी बिलकूल मत करिएगा तभी आपको यह वीडियो असानी सा समझ में आएगा तो चले हम कुछ आपको यहाँ में आपको क्या करना है तो हम लोग काव प्रणा करते क्या है क्या होगा इन इकलिवरियम आपका समेशन यफ y equal to 0 और उपर वाला जो बल लगेगा उसको लोग क्या लेते हैं पाजिटी तो उसके काडिंग आरे और आर बी पाजिटी होगा आरे प्लस आर बी और माइनस डबलू बराबर क्या हो जाएगा 0 तो यहां से हो जाएगा आरे प क्योंकि हमने माना है कि उपर वाला क्या है पाजिटी है आप उपर वाला नेगेटी भी ले सकते हैं तभी आपका एक वेसन आएगा और फिर पॉइंट एक एबाउट सभी फोर्स का अलजबरिक समले रहे हैं यह भी क्या होगा तो आरे आरे की अगर यहां से दूरी करें य हमारा क्या है पाजिटित क्लाकवाज माइनस लेंगे तो हो जाएगा माइनस डबलू अदूरी क्या होगा इंटू ए और प्लस हो जाएगा आर बी और दूरी क्या हो जाएगा ए प्लस बे यह प्लस लेंगे आर भी क्यों क्योंकि पॉइंट एक प्लाकवाज भूमेगा एक बी कमान आ गया आर बी कमान यहां से यहां पर डबलू इंटू ए होगा तो आर बी कमान आ गया डबलू इंटू ए अपान ए प्लस बी अब क्या करेंगे आर बी कमान हम लोग एक्वेशन वन में पूट करेंगे जो एक्वेशन वन में पूट करेंगे आर बी कमान तो हमारा आ आरे का मान निकालना होगा, तो आरे हमने कैसे निकाला, आरे हमने निकाला, ये बल डबलू लिया, जब आरे निकालेंगे, तो डबलू वाले बल के से, जो है, बिंदू बी की दूरी का गुड़ा करेंगे, तो बिंदू बी की, बिंदू बी की, जो डबलू से दूरी हो, क्य into B upon A plus B, जब A वाला लेंगे, तो W में B का गुड़ा करेंगे, जब B वाला निकालेंगे, W में A का गुड़ा करेंगे, तो इस फार्मूले की सहायता से, यह हमारा जो फार्मूला बना है, इस question के carding, यह हमारे फार्मूले बना है, अब यह फार्मूला अगर हमको याद है, त इस फार्मूले को हम लोग क्या करते हैं, एपलाई करते हैं, फार्मूले को अगर हम लोग एपलाई करें, किसी question में, तो suppose किजिए, कि यह कोई आपका beam है, यहाँ पे आपका A point हो गया, यहाँ पे माल लिजी आपका, कई load लग रहे हूं, ऐसे, अब यह माल लिजी दूरी आपका एक मीटर है, दूरी किन्नी है, एक मीटर है, यह भी दूरी माल लिजी आपका एक मीटर है, यह भी दूरी माल लिजी आपका एक मीटर है, और यह दूरी माल लिजी आपका दो मीटर है, यह दूरी किन्ना है, दो मीटर है, अब सब पोच किजिए, कि यहाँ पे आप का 10 किलो न्यूटन का लूड लग रहा है यहां 20 का लग रहा है और यहां पेरमाल लेंगे चालीस का लूड लग रहा है यहां 50 का लग रहा है यहां 50 किलो न्यूटन का लूड लग रहा है अब आपको आरे और आर भी ग्याद करने के लिए वही वाला फार्मूला जब आरे न किन्ञा हो गया ? तीन हो गया और बटे क्या हो जायेगा टोटल दूरी 5 और पलस यह BT25 की यह 50 बंडकर 20 से दूरी जो किनी है? यह 2 है अपन क्या हो जाएगा? तोटल दूरी 5 ती हो जाएगा 40 और प्लस 60 और प्लस 50 दूनी 100 बटे 5 तो 60, 40, 100 और 200 बड़ाबर 200 बटे 5 200 बटे 5 बड़ाबर आगया 40 किलो न्यूटन ऐसे अगर आर भी निकालेंगे तो जब ये वाला बल लेंगे 10 वाला तो दूरी किसे लेंगे बिन्दूए से, बिन्दूएसे दूरी क्या होगी वन, जैसे हमारा ये चार है तो ये वाली दूरी किसे हो जाएगी वं, much करके हम लिख देंगे बटे 5 प्लस ये 20 हो गया बन अब दूरी ये 3 है, तो इधर से दूरी किन्य होगी, 2 बटे 5 और प्लस यह हमारा पचास इधर से दूरी किनी हो जाएगी तीन बटे पांच बिंदू यह से दूरी तीन तो यहां से हो जाएगा दस प्लस चालिस और प्लस डेड़ सो बटे पांच तो डेड़ सो और पचास किनना हो जाएगा दो सो बटे पांच दो सो बटे पांच तो यह इस प्रकार से देखें तो हम इस ट्रिक की साहता से बहुत आसानी से जो है हम लोग क्या कर लिए आर अर भी कमान निकाल लिए मतलब को जन्रल कंडिशन आप लगाने के सकता नहीं पड़ी अब इसी में थोड़ा सा लोडिंग कंडिशन चेंज करते हैं अब लोडिंग लगा हुआ है और माले यूडियल लगा है यह माले जी कि 40 किलो न्यूटन पर मीटर का लगा है 40 किलो न्यूटन पर मीटर का यूडियल लगा हुआ है कितनी लंबाई में लगा है 2 मीटर लंबाई में लगा है कितनी लंबाई में लगा है 2 मीटर लंबाई में लगा है तो इसके कार्डिंग इसका इफेक्टिव लोड का इक कांसेट होता है अब 40 किलो न्यूटन पर मिटर लगा है दो मिटर लंबा में लगा है तो टोटल लोड कमान कितना होगा असी होगा और असी को मानेंगे रियक्शन निकालते समय एदम बीचो बीच कारे कर रहा है असी किलो अब क्या हुआ यह जो हमारा यूडियल लोड लग रहा है यह यूडियल लोड की जगवे पॉइंट लोड आ गया क्या हो गया पॉइंट लोड अब ऐसा हम मानेंगे कि हमारा यूडियल लग ही नहीं रहा है यूडियल जो है पॉइंट लोड के रूप में क्या हो गया ये बाकी सारी चीजे क्या हमारी वही हैं, ये सेम टूसेम है, तो यहां पे ज़ाएगा 240, तो 240 ज़ाएगा 280, 280 ज़ाएगा, 380, 5, 385 ज़ाएगा, और 380, 5 का जो बैलु होगा, 575, 635, 670 किलो नुटन, ये चीहतर हो गया, तो दूसरा क्या हो जाएगा, RV, तो 80, 50, 130, और 80, 61, 41 यानि कि आरवी कामान किना हो जाएगा 64 तो आरे अगर आपका 76 किलो न्यूटन आ गया तो आरवी किना जाएगा 64 किलो न्यूटन आ जाएगा तो इसकी सायता से ने रहारा आरे और आरवी क्या हो गया बहुत या असानी से ग्यात हो गया अब हम चलते हैं यूविल लेते हैं एक हम लोग लेते हैं यूवियल यूवियल वाला क्योशन लेते हैं अब माल लिजी कि यहां पर लगा हुआ ऐसे है यूवियल है यहां पर हमारा कोई भीम हो गया और यहां पर एक लगा हुआ है यूवियल क्या लगा हुआ है यूवियल लगा हुआ है यह लगा है 30 K 눈 per meter यहाँ पर जो किनारे पर इसकी intensity है 30 K 눈 per meter है और यहाँ पर मान लेजे क्या है यहाँ पर लगा हुआ है आपका Point Road माजे 20 K 눈 लगा हुआ है और यहाँ पर लगाudeudial भी लगा है मान लेजे 10 K 눈 per meter का योडियल भी लगा हुआ है तो यहाँ पर Point Road यूडियल और यूवियल तीनों का ये combination हो गया तो इसका हम लोग कैसे reaction force निकालेंगे चलिए इसका reaction force निकालने का तरीका बताते हैं इसके लिए हम लोग एक effective load के concept का यूज करते हैं जैसे यूडियल या यूवियल के लिए जो मारा effective load होता है वो ये load diagram के छेथरफल के बराबर होता है मतलब ये तिर्भुज के याकार में जो load लग रहा है इसका जो मान होगा इसके छेथरफल के बराबर होगा मान ये दूरी सबोच कि ये 3 मीटर है और यहां से ये दूरी किन्नी है 2 मीटर है अब इसके लिए अगर हमको निकालना हो तो हम लोग करेंगे क्या सबसे पहले इस 45 किलो न्यूटन पर मीटर का हो गया हमारा टोटल लोड का मान और यह जो मानते ही जो लोड हमारा निकल लाए 45 किलो न्यूटन का ही हमारा होगा यह 45 किलो न्यूटन होगा लोड यह जो लोड लगेगा इसके तिर्भुज के गुरुत केंद परकार करेगा तो लोग जानते से एक मीटर दूरी पर क्या लगेंगा यह हमारा कहारी करेगा हो एक मेंटर दूरी के यह जाएगा तो यहógств किन्ना हो जाएगा यहां से हो जाएगा आपका यह साफ यह मारा हो गया लोड कितना है फैताइस किलो न्यूटं आया है औरedly हमारा जो यूडील दिया हुआ है यूडियल को भी हम लोग क्या करेंगे एफेक्टिव लोड में कर लेंगे दस किलो न्यूटन मीटर किनी लंबाई में दो मीटर लंबाई में तो टोटल बल हो जाएगा 20 किलो न्यूटन और इसकी यहां से दूरी होगी यह भी हमारा वन मीटर हो जाएगा और यह भी दूरी ह जाब पर अगर लिखेंगे तो पहला वाला Minuten 16 इसकी यां से далी किनी यह 15 और इसको साल को लिए 20 होके 80, 20-30, 60, और प्लस यह 45, और टोटल सब क्या हो जागा है, यह पांची होगा, तो 80-60, 80-60, 80-60, 80-50, बटे 5, तो काटेंगे, तो 5-35, 35-35, 37, 37 किलो न्यूटन ही आ गया, तो आर बी कमान क्या होगा, आरबी कमान इन तीनों को जोड़ लेंगे 20, 20, 40, 40, 40, 40, 80 85 में से 37 घटा देंगे 85 में से 37 घटा आएंगे तो 15 में से 7 गया, 8 है और हमारा 6 में से 3 जाएगा 3, तो गया 38 किलो न्यूटन तो किना हो गया? सरी, 48 किलो न्यूटन आएगा कितना आएगा 48 kN आएगा 7 में से 5 गया 2 8 में से 3 गया 5 15 में से 7 गया 8 और आपको बचेगा 7 7 में से 3 जाएगा 4 तो 48 kN आपका आगया तो इस प्रकार से हमारा क्या आगया तो इस ट्रिक की साह recording से हमारा दोट टोgg यहिए फैलर आट किसलों खरे है जो रहा हुज परेंट कना है यह तो जाएंगे तो इस तरीके सेいます के वाने कुमलों मुत टाइम में ऐसिकर सकते हैंusanव कर सकते हैंशालों कर πα dépendर किजीक है कभी हभी हमारा हामारा बीन मेंट क्या आता किए अब कभी इन यहां कि अगया है यहां पर मौमेला टील अगया यहां मालेजी यह पॉइंट लोड लगा है यहां मालेजी इस पॉइंट लोड लगा है और यहां पर इस किलो न्यूटन पर मीटर का है और यहाँ पे लूड लगाओ 10 किलो न्यूटन का और यहाँ पे क्या लगाओ यहाँ पे लगाओ 10 किलो न्यूटन पर मीटर का यूडियल लगाओ अब इस प्रस्ने के लिए अगर हमको R A और R B का मान निकालना हो यह point C है यह point D है तो हम लोग कैसे निकालेंगे अब इसके लिए भी हम यहाँ से यह दूरी है हमारा 2 मीटर है और यहाँ से यह दूरी जो हमारा 1 मीटर है और यहाँ से यह दूरी मान लगाओ यह 2 मीटर है अब इसके लिए हमको R A R B का मान निकालना है तो जो हमारा moment के कारण जो हमारा reaction आता है Suppose कीजिए कि कोई ये beam है और यहां पे क्या लगा हुआ है यहां पे supported है इस प्रकार से इस प्रकार से क्या and supported है और यहां पे माल जो कोई moment लगा हो माल जो दस किलो न्यूटन मीटर का अदोरी माल जो ये है पांच मीटर है तो इसके काण जो reaction का मान आता है रियक्शन आएगा लेकिन यहां पर यहां पर उसका डायरेक्शन क्या होगा ऊपर की और होगा और यहां पर डायरेक्शन नीचे की और होगा तब यह दोनों रियक्शन क्या करेंगे यह भी दो किलो न्यूटन होगा और यह दोनों क्या करेंगे एक कपल लगाएंगे कपल का आप हम कपल बना रहे हैं और उस कपल का जो मुवमेंट का मान होगा वह भी दो गुड़ी दूरी क्या पांच के बराबर होगा यानि 10 किलो न्यूटन का जो हमारा यह मुवमेंट लग रहा है तो इसके कारण इसे दोनों सपोर्ट पे एक रियक्टिव मुवमेंट आएगा ज दोनों सपोर्ट पे वह यम बाईयल के क्या होगा बराबर होगा तो यह हमारा कोई प्रस्न है इसके लिए हमको क्या निकलना है आरे और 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 बी कमान हमको निकालना है अब आरे और और बी कमान निकालना है जब आरे कमान निकालेंगे तो इसके लिए जो रियक्शन कमान आएगा moment के कारण यहाँ पे भी यमबाईयल होगा और इधर क्या होगा इधर नीचे की और क्या होगा यमबाईयल होगा तो अगर देखें तो आरे कामान अगर इस वाले की कारण निकाले तो इसका effective load अगर निकालेंगे तो कहां पे आएगा 10 दूनी 20 किलो न्यूटन का आए और फिर प्लस क्या होगा प्लस आपका हो जाएगा 10 और 10 की से दूरी किनी यह दो बटे 5 और जब आरे निकालेंगे चुकि आरे पे जो reaction आ रहा है यह नीचे की हो रहा है तो यहाँ पे नीचे की माइनस यम बाईयल यम का मान 20 है और यल का मान क्या है पांच है तो इसके का यहाँ पे दूरी का गुड़ा नहीं करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा C प्लस 20 और माइनस 20 बटे 5 तो यहाँ से 20 से 20 कट जाएगा 5 से भाग देंगे आ गया 16 किलोन्यूटर ऐसे ही अगर हम जब आर बी निकालेंगे तो आर बी का मान क्या होगा आर बी का मान से मैसे ही 20 भुड़े अब यहाँ इधर से दूरे लेंगे बिंदुय से 20 गुड़े एक था पांच और प्लस यहाँ पे दस यहाँ पित्स प्लस प्लस 30 और प्लस 20 बटे 5 तो यहाँ प्लस 20 बटे 5 बढ़ आखा थे 20-50 बटे 5 बढ़बर आजाएगा 14 क्यों नियूटन तो इस प्रकार सब्सक्राइब कैसे रिक्स पर सकते हैं तो अगर और अगर आपको वीडियो पसंद आयोगे तो कमेंट करेंगे जो बताईएगा और साथ ये भी कमेंट करिएगा कि अगला वीडियो में माउस में या इस्ठनताप मेटेरियल में किस टापिक से बनाओगी जिसमें आपको प्राबलम हो जिस से भी टापिक की आपको ट्रिक जाने कर आ सकता होगी वो कमेंट बाक्स में क्रिक बताईएगा अगली वीडियो जो है उसी टापिक पे जो है आएगी